नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तोषांशु पांडे और हमारी बातें जो चल रही हैं वो किस विषय पर हैं। देखिए, पिछली कक्षा में हमने विद्युत विभव के बारे में बात किया, तो विद्युत विभव के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें जानी, जैसे समविभव पृष्ठ क्या होते हैं, उसके बाद में विद्युत विभव का जो है मापन किसे कैसे किया जाता है, उसके विमाएँ क्या हैं, उसको किस यूनिट से नापा जाता है, उसकी इकाई क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख ली थी। अब आज हम वहां से आगे बढ़ेंगे। आज हमारी चर्चा का विषय देखिए, कक्षा 12वीं भौतिकी के लिए जो है CGBOARD EXAM सीरीज के तहत जो है हम ये सारे प्रोग्राम्स चला रहे हैं। अभीप्सा ने मिशन 2023 के तहत जो है आप लोगों के लिए ये सारी वीडियोस उपलब्ध कराई हैं, लेकिन क्योंकि ये एक फास्ट ट्रैक रिवीजन है इसलिए जो है हम बहुत जल्दी जल्दी ये सारे कोर्सेज जो है डिस्कस कर रहे होंगे। अगर आप चाहते हैं कि डिटेल में ये सारी चीज़ें जो है आपको पढ़ने के लिए मिले तो आप हमारे एप्लीकेशन में आइए। गूगल प्ले स्टोर में जो है आपको अभीप्सा के नाम से हमारा एप्लीकेशन मिलेगा। वहाँ आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं, वहाँ आपको फ़ायदा होता है इस तरीके से कि आपके पास में है माइंड मैप, ठीक है, उसके बाद में आपके पास में है शॉर्ट नोट्स और उसके बाद में है वन टू वन मेंटरशिप। हमारे सभी सब्जेक्ट physics, chemistry, biology, mathematics, इन सारे सब्जेक्ट्स के लिए जो है आपको हमारे एक्सपर्ट टीचर्स की सहयोग मिलेंगे। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं यूट्यूब से तो वहाँ पर भी जो है आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। विद्युत विभव एवं धारिता चैप्टर मतलब अध्याय 2 है और ये यूनिट नंबर 1 में है। तो चलिए क्या देखते हैं विभव प्रवणता का क्या मतलब होता है। अब हम लोगों ने क्या किया कि हम लोगों ने यहाँ पर एक सोर्स चार्ज क्यू लेके रखा हुआ है। इस सोर्स चार्ज के कारण किसी भी पॉइंट P पर जो है हम लोगों को विद्युत विभव के बारे में पता चल गया। उसके बाद में अगर हम किसी दूसरे पॉइंट P, A पर विद्युत विभव निकालेंगे तो हमको यहाँ पर विद्युत विभव मिल जाता है। अब हम क्या देख रहे हैं कि यदि ये धनात्मक आवेश है और हमारे पास में प्रेक्षण आवेश भी धनात्मक होता है, तो इस प्रकार से अगर हम देखेंगे तो विद्युत विभव जो ए के पास में होगा वो जाहिर सी बात है कि बी के विद्युत विभव से जो है छोटा होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से वहां तक जाने के लिए आपने बाह्य बल द्वारा ऊर्जा लगाई और वह ऊर्जा परिवर्तित हो गई स्थितिज ऊर्जा में। अब जब स्थितिज ऊर्जा में ये परिवर्तन हो रहा है तो हम क्या देखते हैं कि इन दोनों के बीच का जो अंतर होगा डेल्टा we होगा, वो अगर जो है, अब आप देखिए कि ये जो विद्युत विभव की जो दिशा कैसी है, विद्युत विभव की दिशा इधर है और अगर हम जो है विद्युत क्षेत्र की दिशा इधर है और विद्युत क्षेत्र की जो दिशा है उसकी विपरीत दिशा में जो है हमको विद्युत विभव के मान में जो है विद्युत विभव का मान बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर हम यहाँ पर ऋण चिन्ह लगा दें तो ये हमें विद्युत क्षेत्र की दिशा बता देगा, और भाई जितना ज़्यादा विस्थापन होगा उतना ज़्यादा विभव में अंतर आएगा। तो ये जो है dV by D L, इस तरीके से हमको विभव प्रवणता के बारे में पता चल गया। विभव प्रवणता का अगर मैं मात्रक पूछूं आपसे तो आप क्या बताएंगे? विभव प्रवणता का मात्रक, इसको हम लोग फाई से अभिव्यक्त करते हैं, और विभव प्रवणता का मानक मात्रक जो है वो बिल्कुल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर होगा, मतलब न्यूटन प्रति कूलम। चलिए आइए, यहाँ पर से जो है हमको एक और चीज़ जो है पता चलती है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एक और मात्रक। भाई हम लोगों ने क्या क्या देखा है, हम लोगों को पता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर F per unit charge, force per unit charge, मतलब ये हो जाता है न्यूटन प्रति कूलम। और इसी तरीके से विभव प्रवणता के जो है हिसाब से अगर हम सोचेंगे तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एक और मात्रक हो गया, और ये क्या होगा, वोल्ट प्रति मीटर। तो ये भी क्योंकि यहाँ पर विद्युत प्रवणता में dV ये वोल्ट में है और ये dl यानी कि लंबाई है और ये मीटर में है, तो वोल्ट प्रति मीटर भी विद्युत विभव का मात्रक हो जाता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक हो जाता है। ये चीज़ें हमको सीखनी थी। आपसे एक अंक का प्रश्न ये पूछा जा सकता है। अब खोखले गोले के अंदर चालक के विभव के बारे में हम बात करेंगे तो उससे सबसे पहले जो है हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में बात करते हैं, क्योंकि जितने भी आवेश जो है अगर हम किसी चालक के खोखले गोले को देंगे तो उसके सारे के सारे आवेश जो है वो बाह्य बाह्य सतह पर आकर के जम जाएंगे। और इसके कारण जो है अब हम क्या देखेंगे, हम लोगों ने जब गाउस का प्रमेय पढ़ा था उस समय में हम लोगों ने ये बात नोटिस की थी कि इसके अंदर का विद्युत क्षेत्र वो कैसा हो जाता है, शून्य हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि इसके अंदर जो है जब हम गाउसीय पृष्ठ की कल्पना करते हैं तो गाउसीय पृष्ठ के अंदर कोई हमको आवेश नहीं मिलता, सबका सब आवेश बाहर है। तो इसलिए जब आप देखेंगे तो यहाँ ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा कि जिस दूरी तक जो है यहाँ पर त्रिज्या है उस दूरी तक विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कैसा होगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान यहाँ पर शून्य ही होगा। लेकिन जैसे ही हम जो है वो आर दूरी पर पहुँचते हैं, केंद्र से आर दूरी पर पहुँचते हैं, वैसे ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम हो जाती है। और उसके बाद में जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे <coughs> दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होने के कारण इस तरीके से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता घटती जाती है। यही हाल जो है, अब जो है हम विद्युत विभव की बात करेंगे तो भाई हमको विभव प्रवणता से क्या पता है, E बराबर dV ऋण dV बटा dl। अब यहाँ जो है अगर हम लोग अंदर विद्युत विभव का मान क्या रखते हैं, हमको अंदर विद्युत <coughs> <coughs> हमको अंदर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य मिलता है, और यदि विद्युत क्षेत्र का मान शून्य हो जाता है तो यहाँ डीएल गुणा करने से भी जो है ये मान शून्य ही बना रहेगा। और यदि डीवी का मान शून्य है, इसका मतलब ये है कि वी ए और वी बी दोनों का मान बराबर है। इस प्रकार से हम क्या देखेंगे कि <coughs> एक चालक खोखले गोले के अंदर यदि हम विद्युत विभव की बात करते हैं तो जो विभव का मान हमें इसकी सतह पर मिलेगा वही विभव का मान इसके अंदर भी एक समान बना रहेगा। और इसलिए हमको जो ग्राफ नजर आएगा किसके किसके बीच में, विद्युत विभव और दूरी एल के बीच में, तो यहाँ जो है जब तक आप जब तक आप त्रिज्या की दूरी तक पहुँचते हैं वहाँ तक जो है आपको विद्युत विभव का मान एक बराबर मिलेगा और उसके बाद में वो लगातार कम होने लगेगा। तो यहाँ जो है हमको विद्युत विभव का मान एक समान मिलता है किसी खोखले गोले के अंदर, जबकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान खोखले गोले के अंदर शून्य होता है। आप ग्राफ ध्यान रखें क्योंकि यह ग्राफ आपसे आपके कंपटीशन एग्जाम <coughs> आपके कंपटीशन एग्जाम जैसी स्थितियों में पूछा जाता है। अब अगली बात क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन वोल्ट की बात करेंगे। हम लोगों को पता है कार्य बराबर आवेश गुणा विभव। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने जाना था कि V बराबर V बराबर क्या होता है भाई, V बराबर W बटा Q होता है। यहां से हम लोगों ने देखा कि W बराबर QV हो जाएगा। अब यदि ये आवेश जो है एक इलेक्ट्रॉन का आवेश हो तो फिर जो है जितने भी विभव में उसे बढ़ाया जाएगा उतनी ही ऊर्जा हमें मिलेगी। तो ये W जो है ऊर्जा भी तो है। तो इस प्रकार से इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक ऊर्जा का मात्रक है, ठीक है। जैसे कि आ, किसी परमाणु से निकलने वाली ऊर्जा के बारे में बात करेंगे या फिर स्थिर विद्युत के मामले में जब हम ऊर्जा की बात कर रहे हैं तब ये ऊर्जा का बहुत ही छोटा मात्रक है। अब एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान कितना होता है, तो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हम वोल्ट का मान पहले तो एक वोल्ट ले लो, एक वोल्ट ले लो, और इसके बाद में जो है हम इलेक्ट्रॉन के आवेश का मान होता है एक दशमलव छः गुणा दस की घात ऋण उन्नीस। तो अब क्या होगा कि ये तो कार्य का मान हो जाएगा, तो कार्य का मान हो जाएगा W बराबर W बराबर एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर एक दशमलव छः गुणा दस की घात ऋण उन्नीस जूल। और इस प्रकार से हमको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में समाहित ऊर्जा का मान भी मिल गया। आगे बढ़िए, अब <coughs> हमारे आसपास के पदार्थों को हम लोगों ने चालकों, कुचालकों और परावैद्युतों में विभाजित किया हुआ है। आज हम कुचालकों की बात नहीं करेंगे, ये फास्ट ट्रैक सीरीज है, तो हम जो है चालकों के गुणों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इससे जो है हमको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, आगे हम जो है इसके उपयोग कर पाएंगे। पहले ये बोलेंगे कि चालकों के भीतर स्थिर विद्युत कितना होता है। तो भैया हम लोगों ने यहाँ देखा कि ये एक खोखला चालक है तो इसके अंदर का विद्युत क्षेत्र शून्य था। लेकिन यदि हम और बात करें कि मान लीजिए हम लोगों ने एक ऐसा चालक लिया है जो खोखला नहीं है, क्या इसके अंदर विद्युत क्षेत्र की गुंजाइश है? इसका उत्तर है नहीं। अब ऐसा क्यों होता है भाई? जब भी आप इसमें जो है मान लीजिए मैंने दो इलेक्ट्रॉन डाल दिए तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन जो है वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और इसलिए ये एक दूसरे के अधिकतम दूरी पर रहने का प्रयास करेंगे और इसलिए ये कहाँ आ जाएंगे, ये इसकी बाह्य सतह पर आ जाएंगे। अब बाह्य सतह पर जो है बिल्कुल ये वैसा ही व्यवहार करेगा जैसे खोखला गोला है, इसलिए चालकों के भीतर स्थिर विद्युत क्षेत्र का मान, स्थिर विद्युत क्षेत्र का मान E बराबर शून्य होता है हमेशा। चालक के पृष्ठ पर स्थिर विद्युत क्षेत्र E, उसका मान जो है हम निकाल सकते हैं। अब <coughs> चालकों में बद्ध एवं स्वतंत्र आवेश क्या होते हैं? देखिए एक चालक है तो उसके जो है परमाणु की व्याख्या करें तो उसके परमाणु में धनात्मक आवेश होता है और उसके आसपास जो है कुछ इलेक्ट्रॉन घूम रहे होते हैं। इनमें से कक्षकों की जो है जो व्यवस्था तो आपको पता है और इसके बारे में डिटेल बात हम लोगों ने अपने चैनल में अपलोडेड वीडियो में की हुई है। अब क्या होता है कि ये आवेश जो है बाह्य कक्षा में घूम रहे होते हैं, लेकिन इनमें से जो सबसे आखिरी कक्षा है उसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं किसी चालक के पास में, जो विद्युत क्षेत्र के आ जाने पर स्वतंत्र रूप से चालक की सतह पर गति कर सकते हैं। ये गतिशील जो इलेक्ट्रॉन है इनको हम कैसा इलेक्ट्रॉन कहेंगे? इनको हम <clears throat> स्वतंत्र आवेश कहेंगे। और ये जो अंदर वाले जो आवेश हैं जो अपने पेरेंट एटम से बढ़ बंधे हुए हैं उनको हम बद्ध आवेश कहेंगे। स्थिर विद्युत विभव का मान, किसी भी चालक के अंदर जो है विद्युत विभव का मान एक समान रहता है। कैसा रहता है? एक समान, ठीक है, एक समान। अगली बात क्या है, चालकों के भीतर आवेश कैसा रहता है? <coughs> चालकों के भीतर स्वतंत्र रूप से कोई आवेश नहीं रह सकता, वह उसकी सतह पर आ जाता है। अब पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र का मान हम कैसे निकालेंगे? तो भैया पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र का मान निकालने के लिए हम लोगों ने E बराबर E बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन not, ये चीज़ें हम लोगों ने कहाँ देखी थी? ये हम लोगों ने जब हम विद्युत विभव का मान निकाल रहे थे गाउस के प्रमेय का उपयोग करके तब देखी थी। तो यहाँ पर विद्युत विभव का मान हमको समझ में आया। अब हम क्या देखेंगे कि जो है यदि जो है विद्युत विभव का मान इस तरीके से बदल जाता है और हमको क्या पता है E बराबर minus D V by D R, तो इस डी एल या डी आर जो भी है, तो अब जो है हम लोग अगर विद्युत विभव का मान निकालना चाहें तो हमको क्या मिलेगा, सिग्मा और उसके बाद में एप्सिलॉन not, और यहाँ से जो है हमको विद्युत विभव का मान ले लेंगे। ये समझ में आया। अब विद्युत विभव का मान जो है किसी चालक के अंदर जो है वो कैसा होगा भाई, वो किस चीज़ के ऊपर निर्भर करने वाली बात है, वह उसके आवेश घन <coughs> उसके आवेश घनत्व पर निर्भर रहने वाली चीज़ है। तो यदि किसी एक ही चालक में हम लोगों ने इस प्रकार से व्यवस्था बना रखी है कि वो चालक में जो है आवेश का घनत्व, मान लीजिए ये हमारा चालक है और यहाँ पर हम लोगों ने कोई आवेश डाल दिया क्यों, तो अब क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर विद्युत क्षेत्र बड़ा है, मतलब यहाँ पर जो है क्षेत्रफल ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पर आवेश घनत्व तो कम हो जाएगा। जबकि यहाँ पर क्षेत्रफल बहुत कम है, इसलिए हमको यहाँ पर आवेश का घनत्व ज़्यादा दिखाई पड़ने लगेगा। ऐसी स्थिति में हम क्या देखते हैं कि एक ही चालक के अलग-अलग हिस्सों में विद्युत विभव का मान अलग-अलग हो सकता है। आगे देखेंगे स्थिर विद्युत परिरक्षण किसे कहते हैं। जब भी किसी चालक पर जो है हम <coughs> जब भी किसी चालक पर हम जो है आवेश डालते हैं तो वो आवेश उसकी सतह पर जाकर जमा हो जाता है। अब ऐसी स्थिति में इसके अंदर विद्युत विभव का मान एक समान और विद्युत क्षेत्र का मान शून्य होता है। ऐसी स्थिति में हम क्या जान सकते हैं भाई, यहाँ पर विद्युत विभव का मान क्या है, विद्युत विभव का मान एक समान V है। अब जब भी हमको विभवांतर मिलता है तब आवेश का जो है मतलब धारा का प्रवाह होता है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि एक समान जो है विभव है इसलिए यहाँ पर धारा मतलब यहाँ पर स्वतंत्र आवेश तो पाए नहीं जा सकते और यहाँ पर धारा का बहना भी नहीं हो सकता। अब इस स्थिति का फायदा किस तरीके से उठाया जाता है, मान लीजिए कि बाहर से कोई <coughs> बहुत ही तीव्र विद्युत विभव लगा दिया गया, तो ऐसी स्थिति में क्या संभावना है, ऐसी स्थिति में ये संभावना है कि बाह्य विद्युत क्षेत्र के कारण इस चालक के अंदर किसी भी प्रकार का जो है धारा प्रवाह नहीं होगा और इसी कारण जो है इसके अंदर जो भी चीज़ है वह बाह्य विद्युत क्षेत्र के कारण परेशान नहीं होगी या उसको कोई नुकसान नहीं होगा। ऐसी स्थिति का फायदा हम कहाँ उठाते हैं, मान लेते हैं कि आपके आसपास जो है बहुत काले बादल छाए हुए हैं, बिजली कड़क रही है। ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे, आप अपनी कार अंदर से बंद करके उसके अंदर बैठ जाएंगे। अब आ, बहुत ही आ, बुरी घटना होगी यदि कार के ऊपर जो है बिजली गिर जाए, लेकिन उसके अंदर का बैठा हुआ व्यक्ति हमेशा सुरक्षित रहेगा। उसका कारण है स्थिर विद्युत परिरक्षण। हम लोगों ने इसके बारे में सीखा। आगे बढ़ेंगे, परावैद्युत माध्यम तथा ध्रुवण। परावैद्युत माध्यम क्या होते हैं भाई? हमारे पास में तीन कैटेगरीज हैं। पहला है चालक, तो ये पहला है सुचालक, उसके बाद में दूसरी बात है कुचालक, कुचालक। अब जो है तीसरी जो बात है वो है अर्धचालक। अब यहाँ पर जो है परावैद्युत माध्यम हो सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने विद्युत द्विध्रुव देखा था HCl। यहाँ पर जो है, यहाँ पर धनात्मक और ऋणात्मक दोनों प्रकार के आवेश एक साथ उपस्थित है। अब ऐसी स्थिति में ये एक एक ये एक आ, क्या कहना चाहिए, एक पिंड है और इस पिंड में अभी कुल मिला के आवेशों की मात्रा शून्य है, मतलब ये उदासीन है। अब हम लोगों ने क्या किया कि इसके पास हम लोगों ने बाहर से एक पहले से आवेशित पिंड लाया। इस आवेशित पिंड के कारण प्रेरण की स्थिति उत्पन्न होती है और यहाँ पर क्या होता है कि सारे के सारे ऋणात्मक आवेश एक तरफ और धनात्मक आवेश दूसरी तरफ चले जाते हैं। अब यदि हमारा पदार्थ जो है इस प्रकार से बना हो कि उसके पास में दोनों आवेश पहले ही अलग-अलग दूरी पर स्थित हैं, तो यहाँ पर जो है प्रेरण की जो घटना है वो कुछ अलग तरीके से होगी। कैसे कैसे होगी आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे <coughs> कि कुछ परावैद्युत इस प्रकार के होते हैं जो अध्रुवीय होते हैं, और जो अध्रुवीय होते हैं उसका जो है जो ऋणात्मक आवेश का जो हिस्सा है और उसके साथ साथ जो उसका धनात्मक आवेश का हिस्सा है, ये दोनों के केंद्र एक दूसरे से मिलते जुलते मिल मतलब एक ही बिंदु पर होते हैं। ऐसी स्थिति में बाह्य क्षेत्र के आ जाने से उसके आकार में परिवर्तन होता है और वो जो है आ, मतलब उसमें धनात्मक और ऋणात्मक आवेश एक दूसरे से दूर चले जाते हैं। लेकिन जब हम ध्रुवीय परावैद्युत की बात करते हैं, जैसे कि HCl जो कि विद्युत द्विध्रुव है, तो यहाँ पर जो है हम क्या देखेंगे कि इसके जो अणु हैं वो इस प्रकार से अव्यवस्थित होते हैं कि यहाँ पर कुल मिला के किसी भी जगह कोई स्पष्ट तौर पर धनात्मक या ऋणात्मक आवेश नहीं दिखाई देता। लेकिन जैसे ही हम बाह्य बाह्य विद्युत क्षेत्र यहाँ पर अप्लाई करते हैं तो बाह्य विद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में ये इनके बीच में घूर्णन होता है, जिसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, और उसके बाद में जो है यहाँ पर हम लोगों ने बल आघूर्ण के बारे में पढ़ा था ना, <coughs> जिसका मान होता है पी ई साइन थीटा। तो यहाँ पर जो है हम लोगों ने बाह्य विद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में इनके ऊपर लगने वाले बल आघूर्ण के बारे में समझा है। और अब ये क्या करेंगे कि ये एक निश्चित दिशा में अपने आप को इस तरीके से अलाइन कर लेंगे। इससे क्या होगा कि अब जो है हमको यहाँ पर स्पष्ट तौर पर ऋणात्मक और धनात्मक आवेश इसके दोनों सिरों पर दिखाई देंगे।
तो ये हमारे समझने वाली बात थी, ठीक है। और इसके आगे भी जो है हम इससे जुड़े हुए बहुत सारे प्रभाव हैं, जैसे कि जब हम धारिता की बात करते हैं तब इसका क्या असर पड़ता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम और चर्चा करते रहेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को बताएं ये Abhipsa के प्लेटफॉर्म में मिशन 2023 स्टार्ट है और यहाँ पर पूरा कोर्स निर्धारित समय सीमा के अंदर पढ़ाया जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।